आपको सुनना है गाना है और डान्स करना है तो चलिए आप सुनेंगे साथ साथ बोलेंगे और फिर डान्स भी करना अब ये मेरी गो राउंड क्या होता है मेरी गो राउंड होता है ये वाला जूला जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है ये आपको कहां मिलता है ये जब भी आप मेले में जाते हैं तो आपको वहां देखने को मिल जाता है और बच्चे इसको खूब एंजोई करते हैं तो यहां पर यह जो बच्ची है यह भी अपना experience बता रही है कि उसको यहां जब वो यहां बैठी थी तो उसको कैसा feel हुआ था आपको कैसा feel होता है अगर आप इस पे बैठे हैं तो मुझे comment box में लिकर जरूर बता देना तो चलिए इसको देख लेते हैं यह girl कह रही है I climbed up on the merry-go-round and it went round and round मैं जब इस merry-go-round है इस पर बैठ गई थी और यह कैसे जा रहा था यह round and round जा रहा था round and round क्या होता है गोल गोल जा रहा था इस तरह से shape में ऐसे जा रहा था गोल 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 ऐसे round shape में जा रहा था और I climbed up on a big brown horse and it went up and down आगे girl क्या कह रही है कि मैं वहां पर किस पर बैठ गई थी एक बड़े से brown color के horse पर जैसा कि यह picture में दिखाया गया है और इसने क्या कहा यह कैसे जा रहा था उपर जा रहा था और नीचे जा रहा था ऐसे उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे round and round और फिर से round and around round round क्या होता है in a circle और round क्या होता है गोल तो यह कैसे जा रहा था in a circle में जा रहा था गोल गोल जा रहा था up and down, उपर जा रहा था और नीचे जा रहा था, around and round, in a circle, and round shape में, and up and down, उपर जा रहा था, और नीचे जा रहा था, I sat high up, और मैं उपर बैट गई, किस पर, on a big brown horse, एक बड़े से brown color के horse पर, and road around, और वो चारो तरफ सवार हुकर में जा रही थी, on किस पर, on the merry-go-round, merry-go-round पर, and road around, और वो कैसे जा रहा था, in a circle, circle shape में जा रहा था, on the merry-go-round, I rode around, on the merry-go-round, around, and round, and round, यह girl कह रही है, मैं किस पर गई, merry-go-round पर, और वो कहा जा रहा था, around जा रहा था, around जा रहा था, around मैं ने आपको बताया, कैसे, around यानी, in a circle, कैसे, circle में, इस तरह से, यह circle होता है ना, आपने भी circle, draw करा होगा, तो circle में जा रहा था, और उसके चारो तरफ जा रहा था, ऐसे करके, ऐसे करके, यह circle में, merry-go-round जा रहा था, तो अगर आपने कभी इसको, enjoy किया हो, तो आप मुझे जरूर बताना, और आप इसको feel भी करना, कि आपको कितना मजाता है, जब वो up and down जाता है, या फिर around and round जा देख लेते हैं, सबसे पहले हम लोग करेंगे इसमें new words को, around means in a circle, down means नीचे, in a bottom or low position, in means used to show position within something, यानि जब कोई चीज किसी के चीज के बीच में होती है, जैसे यहां पर मैंने एक basket बिनाई है, basket में, क्या रखा है, mango, जैसे आपका एक bag होता है, और bag के अंदर क्या होती है books होती हैं, तो उसमें बोलते हैं, my books are in the bag, यैसे ही basket में क्या है, mango है, the mango is in the basket, on, on मने होता है, उपर, to put in contact with something for support, जब कोई चीज किसी चीज के उपर रखी जाती है, जैसे यहां पर एक table बना है, table के उपर क्या रखी है, book, तो book कहा है, where is the book, the book is on the table, book कहा है, table के उपर, out मन आपको बोला जाता है, go outside, तो out मने होता है, बहर, round मने होता है, circle shape, जो circle shape में होता है, उसको round कहते है, अब मने, उपर, यानि high, अगे question क्या है, next question है, white, opposite of, किसका किसका opposite लिखना है, big, big opposite होता है, small, अपका होता है, down, and go का, come, high का, low, और यहां पर हम देखेंगे, आपकी ज है, उसमें कुछ past tense की forms आई हुई है, जैसे आया है, climbed, went, sat, road, तो यह किसकी, किसकी होती है, past tense की form होती है, जैसे climb verb है, तो climb का, climbed होता है, go का, went होता है, sit का, sat होता है, और right का, road हो जाता है, next है, four verbs used in the poem, four verbs, climbed, went, sat, and road, यह verbs है, जो की poem में used की गई है, next है, identify, आपको बताना है, कि color used in the poem, कौन सा color का नेम पोयम में आया है, तो आया है, brown, a big brown horse, animal name used in the poem, कौन से animal का नेम पोयम में यूज किया गया है, तो हो है, horse, आपने भी देखा था, a big brown horse, अभी हम करेंगे इसके question answers को, first question is here, how did the merry go round, go, the merry go round, went round and round, next question is here, how did the big brown horse go, the big brown horse went up and down, next question is, have you seen a merry go round, अपने कभी merry go round को देखा है, तो वेसे तो, जो merry go round होता है, वो कहां पर, होता है, मेलों में दिखा ही देता है, जहां मेले लगते हैं वहाँ पर, तो आपने भी देखा ही होगा, आप भी सारे बच्चे मेले में तो जरूर जाते हैं, तो आप उसको कैसे answer देंगे? Yes, I have seen a merry-go-round. It is always fun to take it. Ride on it. Next question is here. Where have you seen it? आपने इसको कहां देखा है? I have seen it in a fair. Next question is here. Would you like to go to a fair? Fair में आप जाना पसंद करते हैं? तो सभी को मेले में जाना पसंद होता है. Fair में सब जाते हैं. Yes, I would like to go to a fair. कब जाते हैं? कब जाना पसंद करते हैं? तो किसी भी occasion पर बच्चे जा सकते हैं. लेकिन जब किसी का birthday हो तो और भी special हो जाता है. तो आप कैसे बताहिंगे? Yes, I would like to go to a fair on my birthday with my parents and sister or brother. Let's share. Look at this picture and describe the fair. Talk about the things you enjoy at the fair. यहां पर एक picture बना दिखाई गई है. उसमें मेले के बारे में describe किया गया है. मेले के बारे में बताया गया है. और आप से पूछा गया है कि आप यहां पर जो भी चीजें दिख रही हैं आपको, जिन चीजें को आप एंजोय करते हो, उसके बारे में आप बात करेंगे. तो यहां पर आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है? आप इन सब चीजें के बारे में बात करेंगे. यहां पर देखें, बैलोन्स हैं, मेरी गो राउंड है, एक टॉइ शॉप है, बैलून वाला है, तो इन सब चीजों के बारे में आप इसको लिखेंगे तो आप कैसे लिखेंगे इसको, आप ऐसे लिखेंगे There are many children in a fair, they are enjoying their rides in the fair, they have come with their parents The children are buying balloons and toys, the weather is very pleasant, everyone is having fun और आप कैसे बात करेंगे, आप देखेंगे I enjoy sitting in toy train and merry-go-round I love trying different type of things to eat in food stall I also enjoy buying toys for myself from there तो आपको ये वीडियो कैसी लगी?